महराष्ट्रा में सिव सेना के सांसत संजे राउत का गिरपतारी और उसके बाद जेल से बाहर आने के बाद अब फाइनली मुंबई की पूर मेयर किसोरी पेडनेकर और साथ में ही भावना गौली की गिरपतारी पर पूरी तरह से बवाल मचा हुआ है किसोरी पेडनेकर के बारे में आप सब को पता ही होगा कि ये अभी तक मुंबई की मेयर थी लेकिन अब जो है इनके उपर एक के बाद एक कई बड़े गंभीर आरोब जो है करोन रुपे का घोटाला करने का लगाया गया है खासकर की इसारे प्लेट में वहीं बात की जाए भावना गौली की तो भावना गौली जो है वो भी सिउसेना में ही सांसत पत पर हैं और सबसे बड़ी बात कि इनके उपर भी करोन रुपे का मरी लॉंडिंग का केश जो है इडी के दारा दर्ज किया गया है और पिछले काफी दिनों से इनके खिलाप म चानबीन चल रही थी लेकिन इन ही सब चीजों के बीच में महरास्टा में एक बड़ी अपडेट आई जहां पर महरास्टा की राजनीती पूरी तरह से बदल गई और उधो ठाकरे गुट और एक ना सिंदे गुट दो गुटों में जो है सिउसेना बट गई जिसके बाद लगातार उधो ठाकरे और सिउसेना गुट एक ना सिंदे गुट एक दूसरे से ब्यड़े हुए हैं लेकिन अब इन सब चीजों के बीच में दो ऐसी महलाए हैं जो कि स्यूसेना की हैं एक तो किसोरी पिड्नेकर दूसरी ब्हाँना गौली दो के दोनों के लूगों के खि गोटाले बाजी करने के आरोप में कारवाई की गई इनको पूश्ताज के लिए उलाया गया तो बताया गया कि उनके उपर गिरपतारी की तलवार लटक रही है और कभी भी उनको पुलिस के द्वारा गिरपतार कर लिया जाएगा इसके पीछे का एक बड़ा रीजन था क्यो के साथ में मिलकर घोटाले बाजी की थी उन्हीं लोगों ने जो है पुलिस के सामने सीधे सीधे किसोरी पिड़नेकर का नाम लिया और बोला कि किसोरी पिड़नेकर किस तरह से इस पूरे के पूरे मामले में सामिल थी और इस पूरे के पूरे घोटाले से जो पैसे प्राप कुरान वस किसवरी पेडनेकर को पुलिस के सामने जाना पड़ा और अपना statement जो है उडिवां पर दरजगराना पड़ा लेकिन किसवरी पेडनेकर जैसे ही पुलिस के बाहर निकली उसके बाखर जस्ट उन्होंने एक बड़ा announcement किया और बोला कि वो जल्द ही एगना सिंदे और देवेंद भड़नवीच से मुलाकात करने जाएंगी और मुलाकात करके बताएंगी किस तरह से उनके खिलाप में कारवाई की गए उधर जो है भावना गौली के साथ में भी यही चीजे हुआ जब तक भावना गौली उधर ठाकरे के साथ में थी तब तक इनके खिलाप में सेंटरल एजेंसी एडी के द्वारा एक के बाद एक बड़ी कारवाई की जा रही थी और इनके घर पर आफिस में रेड भी मारी जा रही थी लेकिन अचानक से जैसे ही महराश्रा में एक ना सिंदे ने देवेंद्र भड़नवीच के साथ में सरकार बनाया और यहाँ पर भावना गौली एक ना सिंदे के साथ चली गई उसके जस्ट बाद यहाँ पर इनके खिलाप में भी कोई कारवाई होनी बंद हो गई यहाँ तक की यह भी सवाल उठने लगे कि आखिरकार अभी तक यह जब तक उधो ठाकर के साथ थी तब तक सेंटल एजनसी के द्वारा डेली रेड मारा जा रहा था लेकिन अब अचानक से सेंटल एजनसी को क्या हो गया इस बात को लगातार सवाल उठाय जा रहे थे लेकिन अब जब दो के दोनों लोगों का मामला जो है पबलिक के सामने आया यानि की किसोरी पिड़ने कर और भावना गवली दो के दोनों लोगों का मामला जो पबलिक के सामने आया तो यहाँ पर पबलिक ने सवाल उठाने स सबूत मिले हैं लेकिन उसके बावजूद भी आखिर कर क्या रीजन है जिसकी वज़ा से यहां पर इन दो के दों लोगों की गिरबतारी नहीं हो रही है क्योंकि सेंटल एजनसी ने पहले दावा किया कि किसोरी पेड़नेकर के खिलाप में हमारे पास में सबूत है तो आखिर मिले हैं तो आखिर कार यहां पर जब सबूत मिले हैं बयान दिया गया है कि सोरी पेड़नेकर के खिलाप में तो कारवाई क्यों नहीं की जा रही है सूत्रों से जैसा की अपडेट आ रही है उसमें बताया जा रहा है कि किसोरी पेटनेकर सायद मुक मंतरी एकनासिंदे और सातमी देवेंद भड़नवीश से छिप छिप कर मुलाकात करने पहुची थी और उनका जो है कहीं कहीं इस मुलाकात के बाद जो कारवाई जो होने वाली थी वो धीरे धीरे रुख गई है मतलब कि जो तेजी से कारवाई होती और हो सकता है कि गरबतार किया जा सकता है उस पर रोग लगा दी गई है ऐसा जो है पब्लिक का मानना है और पब्लिक जो है सोसल मीडिया पर खास करकि ट्यूटर पर लगातार इस तरह के कमेंट कर रहे हैं उनके दोरा लगातार सवाल उठाय जा रहे हैं कि अगर किसोरी पेटनेकर रिक्लाप में सबूत मिले हैं तो आखिरकार कुछ टाइम पहले पुलिस के दोरा ये अपडेट दी गई कि उसको जल्दी हम गिरपतार करेंगे लेकिन अभी तक आखिरकार गिरपतार क्यों नहीं हुई सिंटल एजनसी एडी के दोरा भी बोला गया कि जल्दी भावनागॉली को समन जारी किया गया है अगर वो नहीं पहुचती हैं तो उनको भी गरपतार नहीं किया जाएगा अगर भावनागॉली आज तक एडी के सामने अपना स्टेटमेंट किया रहा है लेकिन अभी तक उनको भी एक बार भी नपूचताच के लिए ब़ला जाज़का है नहीं उनको गिरपतार किया गया है अब इसी मामले को लेकर लगातार लोग सवाल उठा रहे है और बता रहे हैं कि किस तरह से politician आपस में ही मिल कर लोगों को manipulate कर रहे हैं और लोगों को manipulate करके ये game खेल कर सीधे शीधे यहाँ पे कोसिश कर रहे हैं कि किसी तरह से महरास्टा में किसी तरह से सिर्फ और सिर्फ आम public को परसान किया जाए और अलग-अलग मुद्दों पर इनको जो है भिला दिया जाए जिससे कि पब्लिक आपस में ही भिड़ी रहे और ये बहुत ही आसानी से जो करना चाहते हैं वो करते रहें जिससे इन पर कोई भी रोक डोक ना है लोग दोरा सवाल उठाय जा रहा है और बोला जा रहा है कि जल से जल भावना गॉली और साथ में ही किसोरी पेड़नेकर को गिरबतार करना चाहिए क्योंकि इन लोगों ने अगर जुर्म किया है इनके खिलाप में सबूत मिला है तो आखिर कार गिरबतारी क्यों नहीं हो रही है क्या एक आम पब्लिक के द्वारा एक आम आदमी के द्वारा इसी तरह का कोई गुनाह किया गया होता तो क्या पुलिसिस को छोड़ती क्या उसको इतना टाइम तक टाइम दिया जाता जिस साथ से किसोरी पेडने कर और भाउन अकौली को दिया गया है और यहां पे सबसे बड़ी बात कि ऐसा नहीं है कि किसी एक पार्टी के खिलाप में लोग बोल रहे हैं बलकि सारे के सारे पार्टीों के खिलाप में जा हो बीजेपी हो एक नासिंदे हो या उद्धो ठाकरे हो एंसीपी हो या कांग्रेस हो सबी के खिलाब में लोग द्वारा कमेंट किये जा रहे हैं और बोले जा रहे हैं कि किस तरह से ये लोग जो है हमें मावं पब्लिक को मैनुपलेट करते हैं पूरी तरह से गेम खेलने की कोशिज की जा रही है जब यहां पर उनकी गिरबतारी को लेकर दावे किये गए थे तो गिरबतारी क्यों नहीं हो रही है बाइदाबे अभी भी इन्वेस्टिगेशन जारी है और लगाता किसोरी पिडनेकर को लेकर भी इन्वेस्टिगेशन जारी है और भावना गॉली को भी लेकर इन्विस्टिकेशन जारी है ये देखने वाली बात होगी कि आखिर कारे इंदों के दों लोगों की गरपतारी कब होती है भावना गॉली की गरपतारी हो या ना हो लेकिन किसोरी पिर्णेकर की गरपतारी के चांसे बहुत जादा है उनके उपर गरपतारी की तलवार लटक रही है आपका क्या ओपिनियन है इस पर आपने ओपिनियन कमेंट बॉक्स मताएं और वीडियो ज्याश्यदा सेयर करें